भाजपा की मंडी संसदियों सीट से प्रतियाशी कंगनारनोत ने जीत हासिल कली है वहीं कंगनारनोत ने मंडी में पत्रकारों से बात चीत में नेता प्रतिपक्स चैराम ठाकुर और मंडी की जनता का आभार प्रकट किया है उन्होंने आश्वासन दिया कि वे मंडी के विकास और प्रगती के लिए सदात तक पर रहेंगी वे लीड किया हमारे सारे विधायक और विधान सभा के नेतापति पक्ष सबका मैं पुए दिल से धन्यवाद करती हूँ और सबसे बड़ा धन्यवाद जो मैं आज करती हूँ वो मंडी की जनता का जिन्हों ने अपनी बेटी को अपनी बेहन कंगना को जो है वो आज इस मुकाम पे पहुचाया और मैं आश्वासन देती हूँ कि जितना भरोसा उनको हमारे नेता नरेंदर मोदी जी के नेतित्तों में है उनके परसाशन में है उनके विजन में है उनके विक्सित भारत का जो विजन है उसमें है उसमें मैं उनका जैसा मैंने हमेशा कहा है कि सेना के रूप में जो है मंडी के विकास के लिए मंडी की प्रगृति के लिए जो है सदा ही तत्पर रहूँगी और इसके साथ ही ये मेरे लिए बहुत ही भाव जो है वो मिली है जिससे ये पता चलता है कि जो मंडी की जनता है वो अब बेटी में अपनी बेटी में अपनी कंगना में अपनी बेहन में जो है विश्वास रखती है और ये जो परिवार वाद की जो ये राजनीती है उसको उन्होंने पिल्कुल नकार दिया है ये चुनाव जो है नरेंदरबोदी जी के नाम पर लड़ा गया है और इसमें जब मेरा CENZ predator भी अनौंस हुआ ता तब भी मैंने कहा था hijre जो चुनाव है हम तो अभी बहुत नए हैं हमें तो भी बहुत कुछ सीखना है बहुत कुछ करना है हमारा राजनीती में अपना कुछ अभी तक कोई योगदान भी नहीं है कोई नाम भी नहीं है तो निश्चे ही बात है हमने जो हमारे जो नेता है नुरेंद्र मोधी जी के पर चुनाव लड़ा है और उनकी जो क्रेडिबिलिटी एंग जो लोगों का विश्वास है आज उसी का ही परिणाम है कि हम तीसरी बार जो है भारते जनता पार्टी जो है अपनी सरकार सेंट्र में बनाने जा रही है और आप सब का आश्रिवाद हमें चाहिए और इसके साथ मैं अब जो है आपसे मिलती रहूंगी और आगे जो भी है जो जिस तरह से हमारा प्लान है चीजे एक्जीक्यूट करने का और लॉंच करने का वो हम डिसकस करते रहेंगे आप सब मीडिया बंधों का भी हमें जो है वो इसमें सही योग चाहिए होगा और मंडी का जो है अब भविष्य जो है बहुत ही उजवल होगा धन्यवाद लगाइज जयसे पियम मोदी ने अपने सौधिन का जो है प्लान पहले से से सेट कर लिया है अपना रनाओ का प्लान अब क्या है देखिए जैसा कि हमने कहा कि हर एक जो है विधान सवा जो है उनकी अपनी मांगे हैं ज चाहे स्कूल हो, चाहे केंदरे विद्याले हैं, टनल हैं, हाईवेज हैं, बड़े रोड्स हैं, राजमाग हैं, इस तरह के नचाने कितने काम जो हैं, वो कुछ करने को हैं, कुछ रोक दिये गए हैं, और उससे भी बढ़कर जो हमारी सेंटर की स्कीम्स हैं, उनके लाभारती काम तो खेर, अब मैं बात करने लगूं, तो यहां पर बहुत लंबा समय खित जाएगा, और हमें जो है, अब जिस तरह से आदेश होंगे, और जिस तरह से हमें रस्ता दिखाया जाएगा, उस तरह से हम काम करेंगे, कुछ वक्त मुझे देखने में के पीछे जो पीछे के थे, उन्होंने एक दम जो है, निल स्तर पर जो है, वो काम है, तो खेर, इसके बारे में अब क्या ही कहना, अब हम फिर से शुरुवात करेंगे, ब्यूरो रिपोर्ट, सिटी चैनल, शिम्ला